अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं chicken tikka, वो जो रेड वाले आते हैं ना, बढ़िया से मज़ेदार, इनफैक्ट इतनी आसानी से घर पर बन जाते हैं और बाज़ार से बहुत ज़्यादा बेहतर घर पर बनते हैं, टेस्टी और डिलीशियस होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है एक किलो तक की चिकन, चर्बी निकाली हुई है, बड़े-बड़े पीस मैंने किए हैं और दो तीन पानी से धो के इसे मैंने छन्नी के ऊपर आधे पौने घंटे के लिए नितारने रख दिया था। अगर आपके पास समय ना हो तो आप पैट ड्राई कर सकते हैं। यूजुअली हमेशा मैं कोई भी रेसिपी में थाई पोर्शन ही लेती हूँ, उससे जूसी बनते हैं, बट आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। वन फोर्थ कप हंकट दही ले लीजिए। वैसे यूजुअली मैं क्या करती हूँ मालूम है, हंकट दही जब मुझे लेनी होती है तो वन फोर्थ कप जैसे ये है ना, तो इससे ज़्यादा ही लेती हूँ मैं। छन्नी के ऊपर रख देती हूँ दही को डालकर और नीचे एक वाटी रख दीजिए। जो भी पानी नीचे कलेक्ट होगा उसे हटा दीजिए और जो आपको गाढ़ी दही मिलेगी बस वही है हमारा हंकट दही। तो इसे एक प्याले में डाल दीजिए। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये ज़्यादा स्पाइसी वाला नहीं होता, ये कलर के लिए, और इसके साथ साथ मैं एक छोटे चाय का चम्मच स्पाइसी वाला भी ले रही हूँ, दोनों टाइप के डाल रही हूँ। एक छोटे चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक छोटे चाय का चम्मच काला नमक, आधा छोटे चाय का चम्मच रेगुलर नमक, नॉर्मल नमक जो आता है, आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटे चाय का चम्मच भुना और पीसा ज़ीरा पाउडर, दो छोटी चाय के चम्मच हाथों से इसे क्रश कर लीजिए। भुनी हुई भी आप डाल सकते हैं, मैंने भुना नहीं है, कसूरी मेथी सूखी वाली। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो टेबलस्पून सरसों का तेल। कोशिश कीजिए सरसों का तेल ही डालें। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक नींबू का रस। आप देख सकते थे छोटा नींबू है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है। एक छोटे चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर, या आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। चुटकी भर तंदूरी फूड कलर, या ऑप्शनल है, आपने नहीं डालना तो कोई बात नहीं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इसे और जो चिकन रखी है साइड पर उसे इसमें डालकर बहुत अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करना है। आप चाहें तो दो घंटा, चार घंटा या फिर रात को आप ये मसाला लगा लीजिए, ढक कर फ्रिज के अंदर रख दीजिए, नेक्स्ट डे बनाइएगा। मैं लेकिन तीन चार घंटे के बाद बना रही हूँ तो ढक कर इसे फ्रिज में रख देती हूँ। दो घंटे के बाद आप चाहें तो कढ़ाई लें, फ्राई पैन लें, मैंने तो कढ़ाई ली और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो चिकन मैरिनेशन के साथ सारी डाल दीजिए और चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसे तकरीबन चार पाँच मिनट तक फास्ट आंच पर पकने दीजिए। जब बीच में ही जब आपको ऐसा लगे उलट पलट करने जैसा तो एक दो बार उसे इंटरवल्स पे चला लीजिएगा चिकन को। जब चार पाँच मिनट हो जाए और आप देखें कि चिकन का कलर चेंज हो गया है तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और पाँच मिनट के बाद ढक कर इसे तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए पकने दीजिए। मुझे हल्का सा तेल कम लगा तो मैंने डाला है, ये टोटली ऑप्शनल है। चलिए पंद्रह मिनट हो चुकी है, आप देख सकते हैं कितना पानी निकला है, आप देख सकते हैं, कोई बात नहीं, टेंशन मत लीजिएगा। अब इसका चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और पानी पूरी तरीके से आप इसे बार बार चलाते हुए सुखा लीजिए। अब यहाँ दो तीन तरीके हैं, आप पूरी तरीके से सुखा लीजिए और उलट-पलट करते हुए डार्क स्पॉट्स आ जाए तो चूल्हे को कर दीजिएगा बंद और उसमें कोयले का टांडा दे दीजिएगा। बट मैं क्या करती हूँ हमेशा, मैं बहुत बार बना चुकी हूँ ये चिकन और बार-बार बनाती रहती हूँ, तो मैं हमेशा अलग-अलग तरीके से बनाती रहती हूँ। इस बार मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा मसाला चिटका हुआ रहने देती हूँ, ठीक है। चूल्हा कर दिया मैंने बंद, कोयले को साइड पर जलाने रख दिया था, वाटी बीच में रख दीजिए, कोयला डाल दीजिए और क्विकली तेल, घी या मक्खन डाल दीजिए और इसे ढक दीजिए और तकरीबन समझिए ना पाँच मिनट तक ऐसे ही रहने दीजिए। तो ऐसा लगेगा कि हमने कोयले पे पकाया है, बढ़िया सा फ्लेवर आएगा ना कोयले का। चलिए पाँच छः मिनट हो चुके हैं, कोयले को फेंक दीजिए और ये बढ़िया सी चिकन हमारे पास आ गई है। इसे एक बार मैं चला लेती हूँ, आप देख सकते हैं मसाला है। तो अब मैंने पहला तरीका आपको क्या बताया था कि आप डायरेक्टली फ्राई पैन के अंदर बनाइएगा, उलट-पलट करते हुए पूरा सुखा लीजिए और डार्क स्पॉट्स आने लगे दोनों ओर से, उसी के बाद ही बंद कीजिएगा और कोयले का टांडा दे दीजिए पाँच मिनट, उसके बाद उसे सर्व कर दीजिएगा किसी चटनी के साथ। दूसरा तरीका ये है कि आप कांटा लीजिए या फिर ये जो आता है ना चिमटा, जिससे हम पापड़ वगैरह सेकते हैं, या फिर वो लीजिए, एक-एक हमारी चिकन पीसेस लीजिए और डायरेक्टली गैस के ऊपर उलट-पलट करते हुए उसे ग्रिल कर लीजिए। जब स्पॉट्स आने लगे तो इन्हें साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारों को एक-एक करके कर लीजिएगा। तो ये दूसरा तरीका हुआ। एक और तरीका ये है कि अगर आपके पास ग्रिलिंग प्लेट है तो आप डायरेक्टली ग्रिलिंग प्लेट के ऊपर हमारे जो चिकन पीसेस है उन सारों को लगा दें, उलट-पलट करते हुए उन्हें ग्रिलिंग स्पॉट्स दिला दें, थोड़ा-थोड़ा मक्खन लगाते जाएं और फिर जब उलट-पलट करते हुए अच्छे ग्रिलिंग स्पॉट्स आ जाएं तो निकाल लीजिए, सर्व कर लीजिए चटनी के साथ। बट मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, मैं ये जो सीख है इसके अंदर मेरी चिकन को इस तरीके से डाल रही हूँ। आपके पास ये सीख ना हो तो कोई बात नहीं, आप शायद कांडी का भी इस्तेमाल कर ही सकते हैं, लेकिन ज़रा संभालना पड़ेगा आपको कांडियों के लिए। कांडियों को आपको थोड़ा सा पानी में रखकर फिर इस्तेमाल करना पड़ेगा। आधे एक घंटे के लिए पानी में रख दीजिए और फिर निकाल कर फिर उसे इस्तेमाल कीजिएगा। आप देख सकते हैं मैंने सारी पिरो ली है मेरी सीख के अंदर और ये मसाला बचा है। अब आप चाहें तो ये मसाला इसके ऊपर इस तरीके से लगाते जाएं या फिर मैं मसाला बाद में एंड में उसके साथ सर्व कर रही हूँ। उसमें भी आपको मैं दो तरीके बता दूंगी। चलिए अब इन्हें हम डायरेक्टली ग्रिल कर लेते हैं।
प्लेट रख दीजिए और इसी तरीके से उलट-पलट करते हुए हमारी चिकन को ग्रिल कर लीजिए सीख के अंदर। अच्छा, थोड़ा-थोड़ा मक्खन आप चाहें तो लगा सकते हैं। ये देखिए क्या बढ़िया सी हमारी ग्रिल हो गई है ना हमारी चिकन, आप देख सकते हैं। तो इन्हें मैं साइड पर रखती जा रही हूँ। इसी तरीके से सारी जो चिकन है इसे सबसे पहले मैं ग्रिल कर लेती हूँ। इसी तरीके से जब सारे आप ग्रिल कर लें और प्लेट पर रख दें तो अब आपके ऊपर ये है कि जो मसाला साइड पर रखा है उसे आप अच्छा गर्म कर लीजिए और थोड़ा-थोड़ा जब प्लेट के ऊपर सर्व करें तो उसके ऊपर ये मसाला चिकन के ऊपर लगाते जाएं। दूसरा तरीका ये है कि जो ग्रेवी रखी है मैं साइड पर एज इट इज़ रख दूंगी, जिसे लगाकर खाना है वो खा सकता है, गर्म करके रख देती हूँ। तीसरा तरीका ये है जब चिकन पीसेस सारे आपके ग्रिल हो जाएं तो उसे वो जो क-, कढ़ाई है जिसमें आपने पकाया था, मसाला रखा है, उसमें सारे को डाल दीजिए और उसे मिक्स कर कर उसे गर्म कर लीजिए और वो चिटका चिटका सा मसाला मसाला लगा हुआ बढ़िया लगता है, बहुत मज़ेदार लगेगा। देखिए हमारे ग्रिल हो चुके हैं और मैं लेकिन साइड पर रख कर खा रही हूँ, कभी मैं वैसा करके खाती हूँ। मैं जो भी तरीका मैंने आपको बताया वो सारे ही तरीके मैंने अपना लिए और सारे ही बढ़िया तरीके होते हैं। अच्छा, मैंने थोड़ा सा मक्खन गरम किया है, वो आपके ऊपर है, आपने जितना मक्खन लेना है, और ये मैं इसके ऊपर इस तरीके से डाल देती हूँ कि एकदम बढ़िया सी जूसी लगे और देखने में सूखी सूखी ना लगे, लेकिन टेस्ट में अच्छी ही लगेगी अगर आप मक्खन नहीं भी डालोगे तो, लेकिन तब भी बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है मक्खन डाल के। अब मैं थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया छिड़क देती हूँ और इसे मैं सर्व कर रही हूँ दही वाली हरी चटनी के साथ। और ये है इसकी बची हुई चटनी गरम करके मैंने रखी है। हरी वाली चटनी की जो रेसिपी है दही वाली, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और जो भी स्पाइस है इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। और हाँ, आप चाहें तो पूरी तरीके से ये चिकन के मसाले को सुखा सकते हैं, पूरा टोटली आपके ऊपर है। तो लग रही है ना चिकन टिक्का एकदम बाजार की घर में बनाई ऐसी दिख ही नहीं रही है और टेस्ट में एकदम बढ़िया होती है। आप चाहे तो नींबू निचोड़ कर खाएं या फिर थोड़ा सा चाट मसाला छिड़क के खाएं। अच्छा, ऐसी ही कुछ मैंने टिक्कों की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।